दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे घरेलू तरीके बताने वाला हूँ कि कैसे आप मांसपेशी में होने वाले दर्द, ऐंठन और पैरों में होने वाला दर्द, पिंडलियों के दर्द को घर पर रहकर ठीक कर सकते हैं। इस समस्या को हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं। आपको पूरी जिंदगी जोड़ों में, घुटनों में, पीठ व कमर में होने वाला दर्द की समस्या नहीं सताएगी। लेकिन यह दर्द होता क्यों है, इसके कारणों को भी जानना बहुत ही जरूरी है, तभी आप इसका आसानी से इलाज कर सकते हैं। दोस्तों, हड्डियों की कमजोरी, जोड़ों में, घुटनों में दर्द उम्र बढ़ने के साथ साथ होना स्वाभाविक है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। या किसी दिन अचानक से ज़्यादा शारीरिक मेहनत कर लेते हैं या भारी वजन उठा लेते हैं, तब भी शरीर में दर्द होता है, ऐंठन शुरू हो जाती है। अगर इस तरह का दर्द लगातार रहता हो तो उसकी वजह है शरीर में ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से ना होना, यानी ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं हो रहा है। शरीर के जिस हिस्से में नसें ब्लॉक हो जाती हैं, शरीर के किसी अंग में खून प्रॉपर तरीके से नहीं पहुंच पाता तो उस जगह पर दर्द होना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर किसी को कम उम्र में ही, यानी 30-35 की उम्र में इस तरह की समस्या होने लगे तो यह चिंता वाली बात है। मांसपेशी में दर्द रहता है, अकड़न रहती है, हड्डियां दुखती है, जोड़ों में, कमर में दर्द रहता है, चलने फिरने में तकलीफ होती है, मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं और यह प्रॉब्लम्स जब शरीर में जरूरी पोषक तत्वों की कमी हो जाती है तभी शुरू हो जाता है, जैसे शरीर में कैल्शियम की कमी और विटामिन डी की कमी। दोस्तों, अभी मैं आपको बताने वाला हूं कि Muscle Pain, मांसपेशियों में दर्द, अकड़न, पिंडलियों में दर्द, पैरों के तलों में जलन को आप घर पर कैसे ठीक कर सकते हो। आपको होम रेमेडी बताऊंगा, डाइट बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से अंत तक जरूर देखिएगा। शरीर में अगर इन तीन मिनरल्स की कमी हो जाती है तो मांसपेशियां कमजोर हो जाती हैं, मांसपेशियों में दर्द उठने लगता है। और ये तीन मिनरल्स हैं कैल्शियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम। इन मिनरल्स की कमी आप अपने शरीर में कभी भी ना होने दें। तो इसके लिए आपको जरूरत के हिसाब से कैल्शियम, पोटेशियम से युक्त चीजें खाते रहना चाहिए। अगर आपको काफी समय से हाथ पैरों में दर्द रहता हो तो केला आपको अपनी डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए। आपको रोजाना दो केले जरूर खाना है। केले को अगर आप शहद के साथ खाएंगे तो ज्यादा फायदेमंद होगा। केले को बीच में से काट कर इसमें शहद डालिए और रोजाना खाइए, क्योंकि केले के अंदर पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो आपको मांसपेशियों में अकड़न, जकड़न की समस्या से, दर्द की समस्या से छुटकारा दिलाएगा। इसके अलावा आप उबले हुए आलू खा सकते हैं। पालक को अपनी डाइट में शामिल कीजिए। किसी भी तरह से आप पालक का सेवन कर सकते हैं। आप इसकी सब्जी बनाकर खा सकते हैं, सूप बनाकर खा सकते हैं, या फिर आप इसे जूस के रूप में भी ले सकते हैं। इसके अलावा दूध और दूध से बनी चीजें लेना शुरू कर दीजिए। साथ में थोड़ी सी मात्रा में गुड़ खाइए। गुड़ जो आप लेंगे वो डार्क कलर का होना चाहिए, गाढ़े रंग का होना चाहिए। रोजाना पाँच से सात ग्राम गुड़ जरूर खाइए, क्योंकि गुड़ में भरपूर मात्रा में कैल्शियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम पाए जाते हैं। अभी गर्मी का मौसम चल रहा है तो थोड़ी ही मात्रा में गुड़ खाइएगा। ठंड के मौसम में आप भरपूर मात्रा में गुड़ का सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस बीज को अपने डाइट में जरूर शामिल करें। यह है दोस्तों कद्दू के बीज, जिसे इंग्लिश में पंपकिन सीड्स कहते हैं।
आप इसको रोजाना दो से तीन चम्मच की मात्रा में ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं लेनी है। दो से तीन चम्मच यानी कि लगभग पंद्रह से बीस ग्राम की मात्रा में। आप इसे रोस्ट करके ले सकते हैं, पाउडर बनाकर दूध में मिक्स करके ले सकते हैं या फिर पाउडर बनाकर आटे में मिक्स करके इसकी रोटी बनाकर खा सकते हैं। किसी भी तरीके से पंपकिन सीड्स जरूर लीजिए। ये आपकी मांसपेशियों में दर्द, अकड़न, जकड़न और साथ में जो मांसपेशियां कमजोर हो गई हैं उसमें ज़बरदस्त फायदा करेगा। ये आपके स्किन को, हार्ट हेल्थ को अच्छा करेगा, किडनी, लीवर के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है दोस्तों। ये बहुत ही पावरफुल बीज है। इसका सेवन हर किसी को करना चाहिए और खास करके बुजुर्गों को तो जरूर करना चाहिए। मांसपेशियों से रिलेटेड जितनी भी समस्याएं हैं उनको दूर करने के लिए कद्दू के बीज बहुत अच्छे होते हैं। यह दवा की तरह काम करती है। इसके साथ साथ आपको बादाम, अलसी, तिल के बीज को अपने डाइट में शामिल करने चाहिए, क्योंकि इन सभी बीजों में अच्छी मात्रा में पोटेशियम और मैग्नीशियम पाए जाते हैं। ये आपको मैं जितनी भी चीज़ें बता रहा हूँ इन सभी चीज़ों को एक साथ में नहीं खाना है। आपको केवल एक दिन में एक चीज़ का सेवन करना है। यानी आप एक दिन में एक चीज़ खा लीजिए, दूसरे दिन अलग चीज़ खा लीजिए, तीसरे दिन अलग चीज़ खा लीजिए। इस तरह से अपने डाइट में आप इन्हें बारी-बारी से शामिल करते रहिए। इसके अलावा आप जानते ही हैं कि शरीर में किसी भी प्रकार की होने वाली कमजोरी और बीमारियां न्यूट्रिशन की कमी की वजह से होती है या फिर हमारी खराब लाइफस्टाइल की वजह से होती है। तो आपको अपने डाइट पर ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है और साथ में आपका दिनचर्या भी अच्छा कीजिए। आइए मैं आपको रोटी की रेसिपी बताता हूँ जिसे आप अपने डाइट में शामिल कर शरीर में कमी ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स की कमी को पूरा कर आप हड्डियों की कमजोरी को दूर कर सकते हैं, Muscle Pain की समस्या को दूर कर सकते हैं, हाथ पैर में ऐंठन, अकड़न, जकड़न को दूर कर सकते हैं और साथ में जो शरीर में जो कमजोरी है, खून की कमी है, उसे भी आप दूर कर सकते हैं। रोटी तो ऐसे ही ताकतवर होती ही है, लेकिन इसको और भी पावरफुल बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, आइए जानते हैं। रोटी बनाते समय आपको क्या करना है, सफ़ेद तिल लेनी है और अलसी लेनी है। तिल के अंदर कैल्शियम और मैग्नीशियम बहुत अच्छी मात्रा में होता है, साथ ही इसके अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। ये दोनों ही चीज़ें आपको किसी भी ग्रोसरी शॉप में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। इन दोनों ही बीजों का आपको सेवन करना है। साथ ही अगर आपको गठिया, अर्थराइटिस की समस्या है तो तिल और अलसी के साथ साथ मेथी दाने भी ले सकते हैं, क्योंकि मेथी जो है शरीर में से वात यानी वायु को दूर करने का काम करती है। अगर आपको वात की समस्या है तो जरूर आप मेथी दाने का सेवन कीजिएगा। अभी गर्मी का मौसम में कितनी मात्रा में करना है ये जानना बहुत ही जरूरी है। दोस्तों, हम यहाँ जो रोटी की रेसिपी बना रहे हैं इसका सेवन बच्चे, बूढ़े, स्त्री, पुरुष सभी लोग कर सकते हैं। अगर आपके घर में कोई ऐसा इंसान है जो ज़्यादातर बीमार रहता हो तो वे भी इस रोटी का सेवन कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर चार चम्मच अलसी और चार चम्मच तिल के बीज लिए हैं और साथ में लिया है एक चम्मच की मात्रा में मेथी के दाने। इन तीनों ही चीज़ों को आपको तवे पर हल्का ड्राई रोस्ट कर लेना है। जब यह हल्का ठंडा हो जाए तो आप इसका पाउडर बनाकर रख लीजिए। आगे जानते हैं इसका इस्तेमाल कैसे करना है।
मान लीजिए अगर आप चार लोगों के लिए रोटी बना रहे हो तो आप इसका चार चम्मच की मात्रा में इस मिश्रण को यानी पाउडर को आप आटे में डालकर गूंथ लीजिए और आटा गूंथ कर पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। फिर आप इसकी रोटी बनाकर इसका सेवन कीजिए और अपने पूरे परिवार को खिलाइए। अगर किसी भी इंसान के शरीर में कैल्शियम की कमी है, मैग्नीशियम की कमी है, पोटेशियम की कमी है या जोड़ों के दर्द की शिकायत है तो इस रोटी को खाना आज से शुरू कीजिए। आपकी ये समस्या धीरे-धीरे कम होती जाएगी। इसके अलावा अगर घर में ऐसे कोई सदस्य हो जिनको डायबिटीज़ की समस्या है, हाई बीपी की समस्या है, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, ट्राइग्लिसराइड की समस्या है, तो वे लोग भी इस रोटी का सेवन कर सकते हैं। जिनके शरीर में यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है, किडनी स्टोन की समस्या है, तो वे लोग भी इस रोटी का सेवन कर सकते हैं। जिनको थायराइड के प्रॉब्लम है, पीसीओडी की समस्या है, तो वे लोग भी इसका सेवन करें, जिससे कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर प्रेग्नेंट महिलाओं को इस रोटी का सेवन नहीं करना है, या फिर जो बिल्कुल बेड रेस्ट पर हैं, जिनका चलना फिरना दूभर हो चुका है, उन लोगों को भी इसका सेवन नहीं करना है, क्योंकि इस रोटी को डाइजेस्ट करने में उनको समस्या होगी। इसके साथ ही शरीर में कभी भी पानी की कमी ना होने दें। शरीर में पानी की कमी होने पर भी मांसपेशी में दर्द, अकड़न शुरू हो जाती है। पानी की कमी से स्किन में ड्राइनेस आ जाता है, स्किन फटने लग जाता है, बहुत सारी सी समस्या होने लगती है। तो पानी की कमी बिल्कुल ना होने दें। रोजाना कम से कम ढाई से तीन लीटर पानी जरूर पिएं। और जैसे मैंने बताया, साथ में रोजाना दो केले आपको जरूर खाने हैं। इस रेमेडी को फॉलो कीजिए, बताया गया डाइट को फॉलो कीजिए। यकीन मानिए, हाथ पैर में दर्द, ऐंठन, पिंडलियों में दर्द, calf pain, जोड़ों में दर्द की समस्या आपको कभी भी नहीं होगी, और अगर है तो वो ठीक हो जाएगी। आज इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो, ये जानकारी अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और जाते जाते जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। धन्यवाद।